दोस्तों क्या आपके फोन में आपका जो कैमरा है वो ओपन नहीं हो रहा है या आपके फोन में आपका कैमरा ओपन हो रहा है ओपन होने की बाद आपको ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रहा है जैसे कि देख सकते हैं हमारे फोन में हमारा जो कैमरा है वो ओपन नहीं होता है आट अपण से कम दो या तीन सेटिंग को apply करना होगा सबसे पहले आप जाएंगे अपने mobile phone के setting में सेटिंग में जाने कि बात यहां पर आपको जाना होगा उप्षन में चले जाएंगे अगर आपको नहीं पता है डेपिलोपर option चालू कैसे करते हैं तो उसका link आपको नीचे मिल जाएगा उस पर click करके आप पता लगा लिजी कि आप developer option open कैसे करेंगे उस पर मैंने वीडियो पहले से बनाया हुआ है अब आप इसके अंदर चले जाएए जाने की बाद यहां पर आपको एक setting मिलेगा तो थोड़ा सा नीचे आईए नीचे आने की बाद फिर आप यहां से बैक आ जाएए बैक आने की बाद आपको अपने जाना होगा mobile phone के camera में और आप यहां से अपना camera open करेंगे तो देख सकते हैं अभी भी हमारा camera open नहीं हो रहा है तो आपको जाना होगा फिर से अपने developer option में और फिर से आप इसी setting में और फिर से अब आप notification पैनल को नीचे करेंगे यहां पर यह setting मिलेगा आपको एक आप इसे यहां से बंद कर दीजी बंद करने के बाद फिर आप इसे यहां से बंद कर दीजी अब आप बैका जाएए और अपने camera को open करिए अब आप यहाँ पर देखेंगे हमारा camera open हो चुका है और आसानी से हमारा camera यहाँ पर चलना भी start हो चुका है तो पहला काम यह है आप पना यह कर लिजे उसके बाद फिर भी अगर आपका ना चले तो आपको यहाँ से बैक आना है बैक आने की बाद फिर आप अपने mobile phone के camera पर long press करेंगे long press करने की बाद i button मिलेगा आप इस पर click करेंगे click करने की बाद आपके समने app info निकल कर आजाएगा जैसा कि आप देख पा रहे होंगे उसके बाद थोड़ा सा नीचा आएंगे यहाँ पर मिलेगा storage आप इस पर click करेंगे इस पर click करने की बाद clear chest पर click करेंगे उसके बाद clear data मिलेगा आप इस पर click करेंगे और ok करेंगे इतना काम करने की बाद यहाँ से back आ जाएए बैक आने की बाद आपका अगर Redmi का mobile phone है तो आपको यहाँ पर एक option मिलता है company के तरफ से Get MI, यहाँ पर आने की get आपको मिलेगा Get MI, जैसे हम Samsung का योज करते हैं तो हमारे पास Galaxy Store है तो इसी तरीके से आपके पास mobile का एक store होगा जो भी आपके पास mobile होगा अपना mobile store open करेंगे और वहाँ पर जाकर अपने camera को आप update कर लेंगे तो आप इतना करने के बाद आपको अपने mobile phone को एक बार पूरी तरीके से सुचौप कर देना है यानि कि सुचौप करके आपको फिर से चालू कर लेना है इतना काम कर लिजे फिर आप चेक करिए कि आप आपका camera अच्छे से काम कर रहा है या नहीं अगर बाई चांस आपका camera अभी भी काम ना करें तो आपको जाना होगा फिर अपने mobile phone के अंदर setting में तो यहां से हम आते हैं बैक बैक आने के बाद चलते हैं mobile की setting में यहां पर आपको search bar पर click करना होगा यहां पर आपको type करना होगा reset यसे आप reset type करेंगे आपके समने एक setting आजएगा reset और यहां पर आजएगा all setting आप इस पर click कर दीजी इस पर click करने के बाद यहां पर यह setting मिलेगा इस पर टच करिए टच करने के बाद reset setting पर क्लिक करिए यहां पर आपको अपना password डाल देना है उसके बाद यहां पर मिलेगा reset आप इस पर क्लिक कर देचे उसके बाद आपका सारा setting reset हो जाएगा यहां से आपका कोई भी data delete नहीं होगा और इतना काम करने से फिर आपका अपना जो camera है वो अच्छे से काम करना start कर देगा बस आप एक बार अपने mobile phone को सुचाप करके on कलेजे क्योंकि कभी कभी हो जाता है कि हम setting को चालू कर देते हैं और यह हम उसे बंद कर देते हैं और हमें पता नहीं चलता है यह कोई ऐसा कर देता है और हमें पता नहीं चलता है तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में